जी नमस्कार, क्लास नंबर दो है ये। क्या है? क्लास नंबर सेकंड। और सेकंड क्लास में आप बात करेंगे NIOS के क्लास नंबर टू। तो पहली क्लास देखने के बाद बहुत सारे सज्जनों को लगा यार बड़ा बोरिंग है, और सच बताऊं तो बोरिंग है, लेकिन अक्सर ना असरदार चीजें वही होती हैं जो कड़वी होती हैं, बोरिंग होती हैं। तो जैसे भी हमारे तो NIOS, NIOS आपके लिए कैसे असरदार होगा इसमें आज, क्योंकि इस दूसरी वीडियो में आप जानेंगे कि पहले जब गुरु का रोल हुआ करता था, गुरु के रोल के टाइम ना कोई भिक्षा मांगने अगर जाता था तो भिक्षा मांगने को क्या बोला जाता था। तो अब पता नहीं भाई DSSSB वालों के दिमाग में क्या आएगा और क्या सवाल पूछा जा सकता है, तो हम हर उस बारीकी को देख के चलेंगे जहां से हमारा सवाल बन सकता है। तो NIOS के बारे में जब आप पढ़ते हैं तो हमारे दूसरे चैप्टर की प्राचीन काल में गुरु की जो अवधारणा थी वो क्या थी। तो प्राचीन काल में भाई गुरु की जो अवधारणा थी वो उसी तरीके से जैसे आपको कृष्ण भगवान और सुदामा की कहानी याद आ जाती है। तो कृष्ण भगवान और सुदामा की देखेंगे तो वो लोग गुरुकुल में जाते थे, जहां गुरु क्या था उन्हें शिक्षा देता था और एक निश्चित क्या है अवधि के लिए उन्हें क्या कराया जाता, अध्ययन कराया जाता था। उसके बाद उसमें कोई भी पक्षपात नहीं होता था। मतलब हम अगर इंक्लूसिव एजुकेशन का कॉन्सेप्ट लेके आते हैं तो इसी तरह कि एक तरफ जहां भगवान कृष्ण थे उसी तरफ दूसरी तरफ सुदामा थे, और दोनों एक ही गुरुकुल में क्या करते थे, पढ़ते थे। इसका मतलब अगर हम कुछ कॉन्सेप्ट सीखते हैं तो हमें यहाँ से ही पता चल जाता है कि हमारी एजुकेशन की जो प्रणाली जिसे आज हम अपना रहे हैं वो प्राचीन काल से गुरुकुल टाइम से चलती रही थी। और गुरुकुल टाइम में क्या होता है कि गुरुकुल में क्योंकि शिक्षाएं क्या मिलती थी, निःशुल्क मिलती थी, और यही निःशुल्क शिक्षा का जो व्यवधान है और जो प्रावधान है ये हमारे सामने जब हम देखते थे राइट टू एजुकेशन में और नई एनईपी में भी आना शुरू हो गया, तो उस टाइम में निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी। लेकिन भाई हर चीज को चलाने के खर्च होते थे, तो गुरुकुल में भी होता ये था कि खर्च चलाने के लिए ना जरूरत हुआ करती थी, तो उसके लिए जो आ, बालक होते थे, जो शिष्य होते थे, वो क्या करते थे, भिक्षा मांग के लाते थे। लेकिन जो भिक्षा उसे क्या कहा जाता था, तो जो भिक्षा थी उसे कहा जाता माधुकरी। क्या है? माधुकरी। तो याद रखिएगा, यहां से एक सवाल आ जाए कि शिक्षा क्या थी, वहां भी निःशुल्क थी, परंतु उस चलाने के लिए जो भिक्षा मांगी जाती थी उसे नाम दिया जाता था माधुकरी। और जो माधुकरी होगा वो आपके सामने मैंने बता दिया। अब इस तरीके बाद अगर आप जाएंगे तो इसमें ना कोई कास्ट सिस्टम था ना कुछ था, सारे स्टूडेंट क्या थे, इक्वल थे। वहां पर जो गुरुकुल में जो है जो गुरुजी थे वो एक पिता के समान माने जाते थे, गार्जियंस के उसमें माने जाते थे। वो स्टूडेंट को क्या करते थे, बिना किसी फीस के पढ़ा रहे थे, जो हमने बात ही कर लिया कंसिडर, जिसे बाद में आप क्या करते थे, विद्यादान। और लास्ट में इसी तरह ना बहुत बार आपके सामने देखा होगा कि भाई गुरु जब विद्यादान देते थे उसे बेस्ट दान होता था, और गुरु दक्षिणा के रूप में वो क्या है, कुछ मांग लिया करते थे। तो ये जो गुरु दक्षिणा होती थी ये यहाँ से डोनेशन नहीं होता था, ये भाई बच्चों का क्या था कि वो एक गिफ्ट देते थे अपने गुरु को। जैसे मैं तुमसे कहता हूं कि आज मैं तुम्हें विद्यादान तो दे रहा हूं, लेकिन मेरी गुरु दक्षिणा क्या होगी, मेरी गुरु दक्षिणा लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं, मेरी गुरु दक्षिणा होगी वो जो आप मुझे रिजल्ट देंगे, तब मुझे लगेगा कि हाँ मैंने आपको कुछ पढ़ाया और आपने कुछ कामयाबी हासिल करी। तो उसके बाद अब जब आप जान लेते हैं तो यहां चलते चलते आपने देखा वहां पर गुरुकुल में सब लोग शिक्षा लेने आते थे। इसी चीज को अगर आप थोड़ा सा आगे बढ़ाते जाएंगे तो यहां पर इस बात को कहते हैं कि जो पहला भाई जो असली बच्चा होता है वो गुरु के साथ गुरु को मानता कैसा है। तो आपने ये एक बड़ा प्यारा सा हमने आज तक बचपन से लेके पढ़ते, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देव गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तमसे श्री गुरुदेव नमः। तो यहाँ से हम जब इन सारी चीजों को लिखते हैं तो मतलब भारतीय इतिहास एक चीज को भी बताता है गुरु की इज्जत पहले से कितनी रही है। और फिर आज के टाइम में जब से यूट्यूब बना है तो अगर 99% गुरु को गुरु ही मानते हैं तो 1% बच्चे में ओए क्या कर रहा है तू, ये भी आते हैं भाषा है ना, व्यू बढ़ाने के लिए आ जाते हैं। कोई कुछ बोलने का कि कुछ गोबर आ रहा है, कुछ आ रहा है, तो शब्दों के साथ आप देखिएगा कि हम लोग ना आज क्या बर्दाश्त करने लगे, क्यों? क्योंकि हम डिजिटल गुरु हो गए, नए वाले गुरु हो गए, क्योंकि हमें गुरु दक्षिणा नहीं, हमें क्या चाहिए, हमें तो क्या चाहिए, हमें तो बस व्यू चाहिए और तो कुछ चाहिए नहीं, और ये फ्री में काम। तो ये बड़ी जानकारी के साथ चल रहा है। तो ये गुरु का कॉन्सेप्ट आया था चैप्टर नंबर 2 के इंट्रोडक्शन के साथ। अब इसके बाद गुरु की भूमिका के बाद नया जो अध्याय होगा तो गुरु की भूमिका के जानने के बाद तो इसमें सबसे ज्यादा जो जरूरी सवाल बन सकता है वो ये बन सकता है कि प्राचीन काल में जो बच्चे शिक्षा के लिए भिक्षा मांगने जाते थे उसे क्या बोला जाता था, तो उसे क्या बोला, मधुकरी, याद रखना, ठीक है। अब हम इसके बाद आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ते हमारा तीसरा आएगा, और जो तीसरा स्टेज आएगा उसके साथ आप थोड़ी सी चीजें जाएंगे जहां पर हम कमीशन के साथ जाएंगे। यहाँ role of role and responsibility के बारे में हम बात करेंगे तो ये नॉर्मल जैसी आज की थी वैसी पहले थी, जैसे पिता बेटे की आज है वैसे पिता पुत्र की तब हुआ करती थी। लेकिन यहाँ एक चीज आ जाती है कॉन्ट्राडिक्टरी, कि आप अगर देखेंगे तो पुरानी किताबों के साथ भी आपको यही दिखाई देगा कि यहाँ पर आपको फादर एंड सन दिखाई देगा, फादर एंड डॉटर नहीं। तो बहुत जगह हो सकता है क्वेश्चन मार्क हमेशा आता है। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन वाली बात अगर देखेंगे तो क्या क्या हर जगह मैं बताऊं आपको अच्छा नहीं, क्योंकि हम कमियां नहीं ढूंढेंगे, हम देखेंगे किस तरीके से हम इसे आगे बढ़। तो मिलते हैं नई वीडियो में NIOS की तीसरी। फिलहाल इस वीडियो का जो मेन पार्ट था वो ये वाली बात था कि भिक्षा को क्या बोला जाता था पुराने टाइम में शिक्षा के। Thank you so much, बने रहिएगा दिन में, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिएगा।